Hello students, अब हम हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है indefinite Integrals. Indefinite Integrals का क्या मतलब है कि मान लो कि हमने ऐसे बोला कि let f of x, capital F of x be the anti derivatives slash primitive of a function f of x. मान लो कि इस फंक्शन को ना हमने इस फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव मान लिया, तो अगर इसे हम एंटी डेरिवेटिव मान लिया, इसका क्या मतलब है कि इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये स्मॉल एफ ऑफ एक्स मिल जाएगा। तो इसका क्या मतलब हुआ, d of d x f of x किसके इक्वल होगा, स्मॉल एफ ऑफ एक्स के इक्वल होगा। यहाँ से फिर हमें पता है कि अगर हम कैपिटल एफ ऑफ एक्स को डिफ्रेंशिएट करें तो स्मॉल एफ ऑफ एक्स मिला। इससे हमें ये इम्प्लाई हो रहा है कि अगर हम डी ऑफ डी एक्स, ये capital F of x plus c, इसको भी अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ ना तो हमें क्या मिलेगा, एफ ऑफ एक्स मिलेगा। क्यों? Because इस सी का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो पूरा लिखा हुआ है ना f of x plus c, ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? ये तो एक एंटी डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब जब सी का वैल्यू जीरो डाल दोगे, जब यहाँ पे तुम सी का वैल्यू जीरो डालोगे तो क्या मिलेगा, एफ ऑफ एक्स मिलेगा। ये तो सिंगल एंटी डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है इस फंक्शन के। ये capital F of x plus c किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? ये फैमिली ऑफ एंटी डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? Family of anti derivative. या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ f of x plus c, यहाँ पे मैंने बोल दिया सी बिलोंग्स टू are, ऐसे बोल दूँ। या फिर मैं क्या बोलूँ कि इसको मैं एक सेट बना लूँ, ये फैमिली ऑफ एंटी डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे मैं इसका या सेट बना दूँ। अगर मैंने सेट बना दिया तो क्या होगा, जब सी का वैल्यू, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना इस सेट को, जब सी का वैल्यू जीरो डालेंगे तो क्या होगा, एफ ऑफ एक्स होगा। जब सी का वैल्यू वन डालेंगे तो क्या होगा, f of x plus one होगा। जब सी का वैल्यू माइनस वन डालेंगे तो क्या होगा, f of x minus one होगा। टू डालेंगे तो क्या होगा, f of x plus two होगा। तो ऐसे कितने एंटी डेरिवेटिव मिलेंगे, इन्फानाइट एंटी डेरिवेटिव मिलेंगे। इस, ये भी एक एंटी डेरिवेटिव हो गया, ये भी एक एंटी डेरिवेटिव हो गया, ये भी एक एंटी डेरिवेटिव हो गया, ये भी एक एंटी डेरिवेटिव हो गया। सी का वैल्यू डालते जाओ डिफरेंट डिफरेंट, हमें डिफरेंट डिफरेंट एंटी डेरिवेटिव्स मिलते जाएँगे। तो इस सेट को या इसको या फिर सीधे सेट हटा दो तुम। ये तो मैंने क्या किया, हर एक एंटी डेरिवेटिव का सेट ले लिया। सेट पढ़ा है ना इलेवेंथ क्लास में, इसको हम क्या बोलते हैं, कौन सा फॉर्म, रोस्टर फॉर्म बोलते हैं। तो हमने सारे एंटी डेरिवेटिव के, अ, सारे एंटी डेरिवेटिव्स को हमने रोस्टर फॉर्म में लिख दिया, सेट बना के रोस्टर फॉर्म में लिख दिया। ऐसे लिख लो या डायरेक्ट बोलो सेट वेट को हटाओ, ऐसे बोल दो। यहाँ पे सी, सी क्या हमारा, सी बिलोंग्स टू are, ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, सेट ऑफ ऑल या family of all the anti derivatives को। इसे हम क्या बोलेंगे, family of, family of all the anti derivatives.
anti derivatives of a function f x. F x के जितने भी एंटी डेरिवेटिव्स हैं ना, मतलब सारे एंटी डेरिवेटिव्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी को हम शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखते हैं, ऐसे ऐसे इंटीग्रल लिखा है, ये साइन ऑफ integration होता है। ऐसे लिखा एफ एक्स, ये लिखा डी एक्स, इसको लिखा equals to f x plus c. मतलब ये जो लिखा है ना, ये देखो ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, एफ एक्स प्लस सी के इक्वल है। और एफ एक्स प्लस सी क्या है, ये इस एफ एक्स, ये जो अंदर लिखा है ना, इस एफ एक्स फंक्शन के इनफाइनाइट एंटी डेरिवेटिव्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तुम ऐसे बोलो कि ये हमारा क्या है, जो पूरा लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, ये जो अंदर में ये फंक्शन लिखा है ना, ये फंक्शन इसके इनफाइनाइट एंटी डेरिवेटिव्स को ये पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसके इक्वल है, एफ एक्स प्लस सी के इक्वल है। ठीक है, इसी को हम बोल सकते हैं ऐसे, अ, family of all anti derivatives, family of all anti derivatives, anti derivatives of f of x. थोड़ा बेसिक जान जाएँगे ना तो फिर आगे भी थोड़ा लग रहा होगा तुम लोगों को पता नहीं क्या मतलब एंटी डेरिवेटिव एंटी डेरिवेटिव हो रहा है, तो अभी थोड़ा बेसिक जान जाएँगे ना फिर मज़ा आएगा। आगे करेंगे ना फिर हम लोग खटाखट सारे क्वेश्चंस करेंगे इंटीग्रल्स के, तो उसमें मज़ा आएगा। ठीक है, ये हो गई बात। अब थोड़ा सा ऐसे देख लें, इसको मैंने लिखा एफ एक्स डी एक्स लिखा, इसको हम क्या बोलते हैं, आगे हम इसको पढ़ेंगे, आगे मैं बताऊंगा। इसको हम बोलते हैं वेरी स्मॉल एलिमेंट या वेरी स्मॉल एलिमेंट बोलते हैं ऑफ एक्स बोलते हैं, या बोलते हैं very small change in x, या बोलते हैं very small change, very small, या आगे मैं बताऊंगा चेंज इन एक्स, या इसके एक और बोलते हैं डिफरेंशियल ऑफ एक्स। क्या मतलब है वो अभी आगे देखोगे, डिफ-, डिफरेंशियल इक्वेशन में देखोगे इसका क्या एग्जैक्ट मतलब है। इसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल। ये तीन है, ये बोलो एक्स में बहुत छोटा चेंज है, वेरी स्मॉल चेंज, अ, या वेरी स्मॉल एलिमेंट, फिजिक्स में पढ़ा होगा very small element of x बोलते हैं, या very small change in x बोलते हैं, या डिफरेंशियल ऑफ एक्स बोलते हैं। इसका मैं मीनिंग समझाऊंगा आगे डिफरेंशियल इक्वेशन में, अभी बस याद रखो। और ये जो तुम्हें दिख रहा है ना अंदर, ये एफ एक्स जो दिख रहा है, चलो यहाँ मैं रेड पेन से लेता हूँ, ये जो एफ एक्स दिख रहा है ये क्या हमारा, इसको हम इंटीग्रांड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इंटीग्रांड, सॉरी, इसको हम इंटीग्रांड बोलते हैं, इसको हम इंटीग्रांड बोलते हैं। और ये जो x दिख रहा है इसे हम क्या बोलते हैं, variable of integration, variable of integration.
और ये जो दिख रहा है ऐसा लंबा सांप जैसा, इसे हम क्या बोलते हैं? Symbol of integration. अब कोई ये पूछेगा कि ऐसा ही सिंबल क्यों लिया integration का, तो इसके पीछे भी लॉजिक है। ये एस जो होता है ना, एस इंग्लिश वाला एस, उसको खींच के ऐसे बड़ा कर दिया है। अब बोलो क्यों ऐसा कर दिया, मतलब एक्चुअल में नहीं खींच के बड़ा किया, मतलब एस ही वर्ड क्यों लिया? Because ये जो चीज़ है ना, ये एरिया को भी रिप्रेजेंट करता है। अभी आगे बताया जाएगा डेफिनेट इंटीग्रल में। तो एरिया को हम एरिया कैसे निकालते हैं, ये मैंने बताया था ना कि ये जो चीज़ है ना एरिया को भी रिप्रेजेंट करता है। एरिया कैसे निकालते हैं, बहुत छोटे छोटे एलिमेंट्स को ऐड करते हैं, वो अभी आगे पढ़ेंगे हम डेफिनेट में। तो छोटे छोटे एलिमेंट को ऐड करते हैं, तो ऐड करने का मतलब होता है समेसन। समेसन का पहला लेटर है एस, तो एस को खींच के ऐसे कर दिया बड़ा, बना दिया। अब न्यूटन वगैरह ने निकाला है तो उसकी मर्जी थी, उसने एस को खींच के बड़ा कर दिया। ठीक है, ये आगे बात समझ में। इसे हम सिंबल ऑफ integration, इसे इंटीग्रांड बोलते हैं। इसके अंदर जो एक्स दिख रहा है उसे हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल ऑफ, ये जो एक्स दिख रहा है ना इसे हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल ऑफ integration. इसे क्या बोलते हैं, स्मॉल एलिमेंट ऑफ एक्स या फिर डिफरेंशियल ऑफ एक्स, यही बोलते हैं। ठीक है, या very small change in x. ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब उसके बाद और कुछ टर्म्स है वो देख लो। ठीक है, अब हमने इसको, अब जैसे इसको हमने बोला ना कि इंटीग्रेट, जब भी अगर वर्ड होगा, जैसे कोई फंक्शन गिवन होगा और बोलेगा इंटीग्रेट, जैसे हमें अगर बोलेगा सपोज that integrate, आगे अभी पढ़ोगे इंटीग्रेट, इंटीग्रेट का मतलब क्या है, फाइंड द इंटीग्रल। इंटीग्रेट का मतलब क्या होगा, फाइंड द इंटीग्रल। जैसे बोलेगा integrate, integrate f of x, f of x को इंटीग्रेट करो, इसका क्या मतलब हुआ कि find the integral of f x, find the integral of f of x. तो एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रल निकालो, इसका क्या मतलब है, क्या निकालो, ये निकालो। फंक्शन दे देगा, बोलेगा इंटीग्रेट, इसका मतलब ये पूछ रहा है तुमसे। और ये है क्या, अभी बताया है, ये जो एफ एक्स फंक्शन है ना, एफ एक्स फंक्शन, उसके इन्फानाइट एंटी डेरिवेटिव्स को ये पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है। ये जो दिख रहा है तुम्हें, एफ एक्स के इन्फानाइट एंटी डेरिवेटिव्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, यहाँ जो सी होता है, सी क्या होता है, जो ये सी देख रहे हो, ये कांस्टेंट ऑफ integration होता है। सी क्या हमारा कांस्टेंट ऑफ integration, जो कि क्या होता है हमारा, बिलोंग्स टू आर। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर होगा I think, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब आ जाते हैं ना हम लोग कुछ Fundamental Integration Formula. यहाँ पे हम लोग आते हैं फंडामेंटल integration formula. अब ये फॉर्मूला नो डाउट याद रखना है। याद कैसे होगा? बहुत ऐसे फॉर्मूला है जो याद रखने की जरूरत नहीं है, मतलब तुम then and there derivative और integration को आपस में पलट के निकाल सकते हो। जैसे अगर मान लो कि आ गया sec x into tan x, तो तुरंत हमारा दिमाग चला जाएगा। अगर मैंने बोला कि sec x into tan x का इंटीग्रल निकालो तो तुरंत हमारा दिमाग चला जाएगा, अच्छा सेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, sec x into tan x, इसका मतलब sec x into tan x का इंटीग्रल क्या होगा, सेक एक्स होगा। तो ऐसे करके भी ना बहुत सारे फॉर्मूला हमें क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे, ठीक है। और प्रैक्टिस तो मैंने बोला कि ज़बरदस्त प्रैक्टिस है इस चैप्टर में। तो integration फॉर्मूला में सबसे पहले अगर मैंने बोला कि d of d x f of x के इक्वल है, इस फंक्शन का अगर मैंने डेरिवेटिव लिया तो हमें क्या मिल गया, एफ ऑफ एक्स मिल गया, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ इसको अगर एफ एक्स क्या हो गया, एंटी डेरिवेटिव हो गया किसका, स्मॉल एफ ऑफ एक्स का एंटी डेरिवेटिव हो गया। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं integral of f of x d x, ये किसके इक्वल होगा, f of x plus c. अभी बताया है, ऐसा हजारों जगह लिखा है मैंने, ये सब तो आ रहा है याद, ये सब तो ऐसे लिखा ही है, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि अगर हम एफ एक्स फंक्शन का को डिफ्रेंशिएट करें तो small f, f of x मिल गया। इसका मतलब यह है कि जो कैपिटल एफ ऑफ एक्स है वो एंटी डेरिवेटिव है। तो इस फंक्शन, इस ये किसका एंटी डेरिवेटिव है, इस फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव है। तो इस फंक्शन के इनफाइनाइट एंटी डेरिवेटिव्स को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये किसके इक्वल होगा, f of x plus c के इक्वल होगा। यहाँ तक आगे बात समझ में। कहने का अगर तुम इसको एज अ लेमैन बोलो तो डेरिवेटिव इधर जाके इंटीग्रल हो जाता है, इंटीग्रल इधर जाके डेरिवेटिव हो जाता है। एज अ लेमैन याद रखो। बस ध्यान में क्या रखना है कि जब डेरिवेटिव को हटा के इधर इंटीग्रल बनाओगे तो क्या होगा, जब इंटीग्रल बनाओगे तो dx ऐड हो जाएगा। क्यों होगा ये, dx का बहुत ही इंपॉर्टेंट मीनिंग है, आगे मैं बताऊंगा, ठीक है। dx ऐड हो जाएगा और यहाँ fx नहीं बचेगा, fx प्लस सी बचेगा। यहां से यहां जाएंगे ना तो ये d dx किस में, एज अ लेमैन बता रहा हूं, ये d dx किस में कन्वर्ट हो गया, यहाँ पे एक ऐसे लग जाएगा और dx मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे fx में c ऐड हो जाएगा, ठीक है। और इधर से इधर जाओगे तो तुम ऐसे देखो, ये जाओगे तो ये इंटीग्रल ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, इधर ये दोनों हट के इधर जब जाएगा ना तो क्या हो जाएगा, इसका d ऑफ डी एक्स हो जाएगा। तो इस पूरे का d ऑफ डी एक्स होगा, तो कौन सी का तो डेरिवेटिव जीरो होता है ना, तो d of d x f x हो जाएगा। ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है। अब इससे हमें ना कुछ integration के जैसे जो डेरिवेटिव के जो स्टैंडर्ड रिजल्ट है, जो हमें स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, उससे हम, अ, उस फंक्शन का, अ, ये क्या बोलता हूँ, स्टैंडर्ड इंटीग्रल लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या है ये अभी समझ में आएगा। जैसे कि अगर मैंने बोला ना d of d x किसका, x to the power n plus one upon n plus one, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, इसका डेरिवेटिव होगा x to the power n। कैसे होगा वो बता दे रहा हूं, देख लो। X to the power n plus one upon n plus one, इसका अगर तुम डेरिवेटिव निकालोगे तो हमें क्या मिलेगा, ये तो one upon n plus one तो कांस्टेंट है, बाहर आ गया। अब x to the power n plus one, इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, x to the power n का फॉर्मूला लगेगा। तो x to the power n का फॉर्मूला क्या होता है, derivative x to the power n का क्या होता है, d of d x, x to the power n का डेरिवेटिव क्या होता है, n into x to the power n minus one. तो एन की जगह तो एन प्लस वन है, तो यहाँ पे क्या होगा, n plus one into x to the power n plus one minus one, तो प्लस वन माइनस वन ये हो गया जीरो, यहाँ पे x to the power n बचा, ये कैंसिल हो गया तो आ गया ना, तो इसका हो गया। यहाँ पे बस ध्यान में रखना है कि एन जो है माइनस वन नहीं है। तो यहाँ से ना हमें किस फंक्शन का इंटीग्रल मिल गया, ठीक है, x to the power n का इंटीग्रल क्या होगा, x to the power n का इंटीग्रल क्या हो जाएगा, ये x to the power n plus one upon n plus one, but मैंने अभी क्या बोला, सी ऐड करना पड़ेगा नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। ये हो गया हमारा पहला फॉर्मूला, ठीक है। इसी फॉर्मूले को इसमें हम क्या बोलें कि अगर हम n को जीरो डाल दें, अगर मैं इस फॉर्मूले में put n is equals to zero ऐसे कर दूं, put n is equals to n तो कोई भी इंटीजर है, n को जीरो डाल दिया तो जीरो डालेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, d of d x, n का वैल्यू जीरो डालेंगे तो क्या होगा, x, ये तो जीरो हो जाएगा, तो x to the power one ये क्या हो जाएगा, जीरो प्लस वन तो वन, तो ये क्या हो जाएगा x, ये क्या हो जाएगा x to the power zero तो वन। ये फॉर्मूला भी हमें पता है, ये फॉर्मूला भी हमें पता है ना कि x का डेरिवेटिव क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ से हमें क्या फॉर्मूला पता चल रहा है कि वन का डेरिवेटिव, सॉरी वन का इंटीग्रल, या फिर तुम ऐसे लिखो डी एक्स, वन को हटा दो, किसके इक्वल होगा x के, ये x के इक्वल होगा प्लस सी, ठीक है। सेकेंड में क्या है, d of d x, sine x का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स होता है ना, तो यहां से कॉस एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, कॉस एक्स का इंटीग्रल, कॉस एक्स का जो इंटीग्रल होता है वो होता है साइन एक्स प्लस सी। अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर थर्ड में हम देखें d of d x minus cos x, minus cos x का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन एक्स, तो माइनस कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, साइन एक्स होगा। तो यहां से हमें क्या पता चला कि जो साइन एक्स का इंटीग्रल होगा, साइन एक्स का जो इंटीग्रल होगा वो होगा minus cos x plus c.
ठीक है, अभी तक आगे बात समझ में। ये सब स्टैंडर्ड रिजल्ट आ रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी लिखवा रहा हूँ ना, हमें याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और स्टैंडर्ड रिजल्ट है। अब आ जाओ थर्ड के बाद सिक्स के बाद सेवन्थ में आ जाओ, कौन सा हो गया, फोर्थ में आ जाओ। D of d x, tan x का डेरिवेटिव क्या होता है, टेन एक्स का डेरिवेटिव पता होगा सेकेंट स्क्वायर एक्स, तो सेकेंट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, सेकेंट स्क्वायर एक्स का integral tan x plus c. ठीक है, d of d x, cot x का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो माइनस कॉट एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो माइनस कॉट एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉसेक स्क्वायर एक्स। तो यहाँ से हमें क्या पता चला, यहाँ से हमें पता चला कि कॉसेक स्क्वायर एक्स का जो इंटीग्रल होगा वो क्या होगा, minus cot x plus c. कोई दिक्कत नहीं है। सेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सेक एक्स का डेरिवेटिव होता है sec x into tan x. तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि sec x into tan x का इंटीग्रल क्या होगा, sec x into tan x का इंटीग्रल क्या होगा, सेक एक्स प्लस सी। ठीक है, कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus cosec x into cot x. अब डेरिवेटिव, अ, फंक्शन नहीं याद होगा तो कुछ नहीं किया जा सकता है। कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव होता है ना minus cosec x into cot x, तो माइनस कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, अगर मैंने बोला कि कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव होता है minus cosec x into cot x, तो माइनस कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, cosec x into cot x. तो माइनस कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, ये होगा cosec x into cot x into cot x. तो यहाँ से हमें क्या पता चला, integral of cosec x into cot x, cosec x into cot x का जो इंटीग्रल होगा वो क्या होगा, इंटू कॉट एक्स। इसका इंटीग्रल हो जाएगा डी एक्स, इसको हम क्या लिखेंगे, minus cosec x plus c. I hope समझ में आ रहा होगा। सेवन के बाद एट, अब एट में आ जाओ, ठीक है। D of d x, sine inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, Sine inverse x का डेरिवेटिव होता है one upon root under one minus x square. तो इससे हमें क्या पता चला, ये तो इंटीग्रल याद होगा, one upon root under one minus x square d x, ये किसके इक्वल होगा, sine inverse x plus c के। एट के बाद नाइन में आ जाए d of d x. Cos inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, यहाँ माइनस लगा दो, minus one upon root under one minus x square, तो माइनस कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस इनवर्स एक्स, अगर ये प्लस होता तो कॉस इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होता, minus one upon root under one minus x square, तो माइनस कॉस इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होगा, ये भी होगा हमारा one upon root under one minus x square. तो यहाँ से हमें क्या पता चला, यहाँ से हमें ये पता चला कि root under one minus x square इसका डेरिवेटिव क्या होगा, यहाँ पे डी एक्स लिखो, यहाँ पे डी एक्स लिखो, एक ही बात है, ये होगा minus cos in inverse x plus c. ठीक है, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई होप। ठीक है, नाइन के बाद टेन में आ जाओ, d of d x. Tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, टेन इनवर्स का डेरिवेटिव होता है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि one upon one plus x square d x, यहाँ डी एक्स लिखो, यहाँ डी एक्स लिखो, एक ही बात है, ये क्या होगा, tan inverse x plus c, tan inverse x plus c. तो हमारा एट पेज, टेन इनवर्स के बाद कौन सा था नंबर, इलेवन था ना, ठीक है। D of d x, cot inverse का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉट इनवर्स का डेरिवेटिव टेन इनवर्स के डेरिवेटिव में माइनस लगा दो, कॉट इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus one upon one plus x square, तो माइनस कॉट इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस कॉट इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होगा one upon one plus x square. तो यहाँ से हमें क्या पता चला, integral of one upon one plus x square d x, इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, minus cot inverse x plus c. कोई दिक्कत नहीं है। D of d x, sec inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, अब ये याद रखना होगा, one upon x root under x square minus one. तो यहाँ से हमें क्या पता चला, one upon root under x root under x square minus one d x किसके इक्वल होगा, sec inverse x plus c के।
अच्छा, अब e to the power x का डेरिवेटिव क्या होता है? ये e to the power x ही होता है, तो ये बड़ा अच्छा फंक्शन है e to the power x। e to the power x को डिफ्रेंशिएट करो, इंटीग्रेट करो, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, वो e to the power x ही रहता है। ठीक है, e to the power x का derivative e to the power x और e to the power x का इंटीग्रल भी e to the power x। 14 में आ जाते हैं, 13 के बाद 14 में 11 12 13 14, d of d x, sec के बाद कुछ छूट तो नहीं रहा है, I hope कुछ जा रहा है। कॉसेक इनवर्स का लिखा है डेरिवेटिव, कॉसेक इनवर्स का नहीं लिखा है। अच्छा, यहाँ पे एक छूट रहा है, चलो मैं कोई बात नहीं, यहाँ पे लिख देता हूँ e to the power x के बाद चलो ये लिख देता हूँ cosec inverse x। Cosec inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है? कॉसेक इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है माइनस सेक इनवर्स के डेरिवेटिव में माइनस लगा दो तो कॉसेक इनवर्स का डेरिवेटिव बन जाएगा। तो अगर मैं माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स के डेरिवेटिव की बात करूं तो वो किसके इक्वल हो जाएगा? One upon x root under x square minus one के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या पता चला, integral of one upon x root under x square minus one d x, ये किसके इक्वल हो जाएगा? माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स। अब तुम बोलोगे कि इसका, इस दोनों का इंटीग्रल क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, इसका इंटीग्रल और इसका इंटीग्रल सेम नहीं आ रहा है, डिफरेंट आ रहा है। इसका मतलब जब इसको तुम सेक इनवर्स के भी टर्म में लिख सकते हो और इसको तुम ये देख लो दोनों का इंटीग्रांड तो सेम ही है ना, x root under x square minus one, तो इसको तुम जब मन किया तो सेक इनवर्स के टर्म में भी लिख सकते हो और कॉसेक इनवर्स के टर्म में लिख सकते हो। आ रही बात समझ में? ठीक है, तो 15 के बाद आ जाते हैं 16, e to the power x का बता दिया। उसके बाद क्या है, d of d x, log of mod x, इसका जो डेरिवेटिव होता है वो होता है वन अपॉन एक्स। कैसे होता है, चाहे मॉड एक्स का या फिर तुम लॉग एक्स का डेरिवेटिव बोलो या लॉग ऑफ, uh, मॉड एक्स का डेरिवेटिव बोलो, वन अपॉन एक्स ही होता है। कैसे, तुम ऐसे देखो, डी ऑफ डी एक्स है ना, इसमें लॉग ऑफ मॉड एक्स की बात कर रहे हैं, इसका डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है। जैसे कि इसमें क्या होगा, मॉड लगा है तो क्या होगा, एक बार हम क्या करेंगे, एक्स को ऐसे बोलेंगे ना, लॉग ऑफ मॉड एक्स किसके इक्वल होगा, लॉग एक्स के इक्वल होगा। कब, जब x greater than equals to zero नहीं होगा, जीरो पे तो डिफाइन नहीं होगा, ग्रेटर देन जीरो। और क्या बोलेंगे, लॉग ऑफ माइनस एक्स कब, when x is less than zero. Log of zero not defined होता है ना, लॉग ऑफ वन जीरो होता है, but log of zero is not defined. Log function का जो डोमेन होता है वो होता है पॉजिटिव रियल नंबर, जीरो हमारा पॉजिटिव रियल नंबर नहीं है। ठीक है, ऐसे हो जाएगा। इसका डेरिवेटिव लो चाहे इसका डेरिवेटिव लो, दोनों का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स है। लॉग एक्स का भी डेरिवेटिव क्या होगा, डी डी एक्स क्या हो जाएगा, ये वन अपॉन एक्स ही है।
और डी डी एक्स किसका डेरिवेटिव ले लो, लॉग ऑफ माइनस एक्स का। तो इसका माइनस एक्स का डेरिवेटिव लोगे तो पहले क्या करेंगे, माइनस एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो ये हो गया माइनस एक्स। अब ये माइनस एक्स को किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, माइ एक्स के रेस्पेक्ट में। पहले तो माइनस एक्स के रेस्पेक्ट में किया ना, तो वन अपॉन माइनस एक्स हो गया। अब माइनस एक्स को एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो माइनस वन, तो वन अपॉन एक्स ही होगा डेरिवेटिव, ठीक है। तो लॉग ऑफ मॉड एक्स क्या हो गया, वन अपॉन एक्स। तो यहाँ से हमें क्या पता चला भाई कि integral of one upon x d x, यहाँ पे डी एक्स लिख लो या यहाँ पे डी एक्स लिख लो, एक ही बात है। ये किसके इक्वल हो जाएगा, log of mod x plus c के। अब ये सब बिल्कुल अपने टिप पर होना चाहिए, रट जाओ। अब कैसे रटोगे वो सोच लो। सिक्सटीन के बाद सेवनटीन पे आते हैं। डी ऑफ डी एक्स, मैंने आई थिंक ना कॉजेक इनवर्स लिखा रखा है, नहीं लिखा है, साइन लिखा है ना, इससे पहले तो नहीं लिखा है। इसके बाद आ जाओ तुम a to the power x upon log a to the base e. Log a कुछ नहीं है तो बेस ई, इसका डेरिवेटिव होता है a to the power x. कैसे वो बता दे रहा हूँ। A to the power x का डेरिवेटिव क्या होता है, d d x. A to the power x का डेरिवेटिव क्या होता है, a to the power x log a to the base e, यही होता है ना डेरिवेटिव। तो a to the power x upon log a to the base e, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, डी ऑफ डी एक्स। इसका डेरिवेटिव, ये तो कांस्टेंट है ना, ये तो बाहर आ जाएगा log a to the base e. और क्या होगा, डी ऑफ, uh, डी एक्स किसका, a to the power x का डेरिवेटिव। तो क्या ये one upon log a to the base e तो है ही, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, a to the power x log a to the base e, ये कैंसिल हो गया, आ गया ए टू द पावर एक्स। तो इसका derivative a to the power x, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि ए टू द पावर एक्स का इंटीग्रल जो होगा वो क्या होगा, a to the power x log a to the base e plus c. ये इसका इंटीग्रल क्यों बताया, क्योंकि तुम इसको ऐसे देखो ना, याद रखना पैटर्न थोड़ा ध्यान में रखोगे ना तो बड़े आसानी से याद हो जाएगा। इसको तुम ऐसे देखो, a to the power x का डेरिवेटिव क्या होता है, डी ऑफ डी एक्स, ये क्या होता है, a to the power x log a, ये इसका डेरिवेटिव होता है। और a to the power x का इंटीग्रल क्या होता है, बस ये लॉग ए जो a to the power x के साथ मल्टीप्लाई है ना, इंटीग्रल में a to the power x के साथ डिवाइड हो जाएगा, बस ऐसे याद रख लो, ठीक है ना। लॉग ए जो मल्टीप्लाई है इंटीग्रल में क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, और क्या दिक्कत है, ठीक है। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इसके बाद अब कुछ और देख लेते हैं हम लोग। यहाँ तक तो हो गया, ट्वेल्व हो गया। ये देखो यहाँ तक जो मैंने कराया है ना, ये सब एनसीईआरटी का जो फॉर्मूला है ना, एनसीईआरटी का वो फॉर्मूला करवाया मैंने। अब एनसीईआरटी में कितने फॉर्मूलाज दे रखे हैं, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen formulas दे रखे हैं, मैंने सेवनटीन करा दिए। अब देख लेना क्या एक्स्ट्रा।
अब यहाँ पे देखो, अब उसके बाद कुछ और फॉर्मूलाज मैं करा देता हूँ, ठीक है। तो जैसे उसके लिए क्या है कि तुम इसको ऐसे देखो, इसको मेरी बात को ना ध्यान से देखो। यहाँ पे हमें जैसे साइन कॉस टैन, बात को बिल्कुल ध्यान से सुनो, जैसे sine cos tan cosec sec cot, इसका डेरिवेटिव का फॉर्मूला पता था, तो वैसे ही हमें क्या चाहिए, साइन एक्स का इंटीग्रल पता होना चाहिए। तो हमें क्या साइन एक्स का इंटीग्रल पता है? तो बिल्कुल पता है, देख लो साइन एक्स का इंटीग्रल पता है, कॉस एक्स का भी इंटीग्रल पता है, बट जैसे sine cos tan cosec sec cot in trigonometric function का इंटीग्रल हमें पता था ना, ये इंटीग्रल कह रहा हूँ, डेरिवेटिव पता है, वैसे हमें sine cos tan cosec sec cot उसका इंटीग्रल भी पता होना चाहिए। तो हमें अभी किसका, किस, किस, किस का इंटीग्रल मिला है, एक तो साइन एक्स का इंटीग्रल मिल गया minus cos x plus c, cos x का इंटीग्रल मिल गया साइन एक्स प्लस सी। क्या हमें टेन एक्स का इंटीग्रल मिला है? देख लेते कहीं है tan x, tan x, tan x, tan x, कहीं नहीं है। तो टेन एक्स का इंटीग्रल तो देख लो कहीं नहीं है। इसका मतलब कि हमें टेन एक्स का इंटीग्रल खोजना होगा। तो टेन एक्स का इंटीग्रल कैसे खोजेंगे वो बता रहा हूँ। अभी ये जो फॉर्मूला लिखवा रहा हूँ ये फॉर्मूला हम प्रूफ करेंगे। अभी जो लिख रहे हैं ये फॉर्मूला तो अभी प्रूफ नहीं किया है ना, यहाँ पे प्रूफ करना क्या है, जैसे इसको तुम ऐसे देखो, 18 है ना, d of d x, tan के केस में अगर ना तुम minus log mod cos x इसका अगर तुमने डेरिवेटिव लोगे तो ये तुम्हें मिलेगा टेन एक्स, इसका डेरिवेटिव टेन एक्स मिलेगा। कैसे मिलेगा लेके दिखा देता हूँ, अगर लग रहा नहीं मिलेगा तो वो भी लेके दिखा दे रहा हूँ। D of d x minus log mod cos x, इसका डेरिवेटिव मिलेगा हमें टेन एक्स। कैसे, इसको तुम ऐसे देखो, हम्म, ठीक है, इसको तुम ऐसे देखो, कॉस एक्स या तो पॉजिटिव होगा या तो निगेटिव होगा। कॉस एक्स पॉजिटिव होगा तो सीधे मॉड हट जाएगा, कॉस एक्स निगेटिव होगा तो मॉड हटने से पहले माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो मान लिया कॉस एक्स पॉजिटिव है तो हमें क्या मिल गया, लॉग कॉस एक्स ऐसे मिल गया। अब इसका डेरिवेटिव लेते हैं हम, देखना ये टेन एक्स होगा, माइनस तो डेरिवेटिव से बाहर आ जाएगा, डी डी एक्स कर दिया। अब ये क्या होगा, लॉग कॉस एक्स हो जाएगा, तो माइनस लॉग कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस एक्स को लॉग को पहले कॉस एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो गया वन अपॉन कॉस एक्स, और कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन एक्स, ये क्या हो गया, टेन एक्स हो गया, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया। अब अगर कॉस एक्स अंदर में निगेटिव है, यही दो चीज होगा ना यार, तो या तो निगेटिव होगा या तो पॉजिटिव होगा। अगर निगेटिव है तो फिर क्या हो जाएगा, डी ऑफ डी एक्स, ये माइनस लॉग, ये अंदर क्या हो जाएगा, माइनस कॉस एक्स, ये माइनस, ये वाला माइनस तो डेरिवेटिव से बाहर आ जाएगा, ये नहीं आएगा, ये क्या हो जाएगा डी ऑफ डी एक्स, ये क्या हो जाएगा log of sorry minus cos x. अब पहले लॉग को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, माइनस कॉस एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, तो ये क्या होगा, one upon minus cos x. अब फिर क्या करेंगे, फिर ये पूरे माइनस कॉस एक्स को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, तो डेरिवेटिव आना चाहिए, तो माइनस कॉस एक्स को, तो माइनस, और ये कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, ये तो माइनस हो जाएगा, कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस साइन एक्स, ये माइनस तो होगा ना। अब माइनस कॉस एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये तो माइनस रह गया, अब कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस साइन एक्स, तो ये प्लस हो गया, प्लस हो गया, sine x upon cos x tan x हो गया, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है, इसको हम आगे ना integration ये में प्रूव भी करेंगे इस फॉर्मूले को। कहने का मतलब है कि minus log minus log mod cos x, इसका जो डेरिवेटिव होता है ये क्या होता है, टेन एक्स होता है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला, integral of tan x d x ये किसके इक्वल होगा, minus log mod cos x के। एक काम और कर सकते हो, इस माइनस को ना अंदर भेज दो, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स पे पावर माइनस वन, ये लॉग की प्रॉपर्टी होती है, तो वन अपॉन कॉस एक्स हो जाएगा। तो वन अपॉन कॉस एक्स क्या होता है, सेक एक्स, तो इसका एक दूसरा फॉर्मूला क्या हो गया, सेक ऑफ एक्स। ये याद रखना होगा, ये सब जो लिखवा रहा हूँ ना बिना याद किए क्वेश्चन हिलेगा ही नहीं। अभी का तो हिल जाएगा पहले एक दो चैप्टर का, बाद में क्वेश्चन नहीं हिलेगा। तो कुछ भी करो, रो गाओ, कुछ भी करो, फॉर्मूला याद करो, बिना फॉर्मूला के याद किए कुछ नहीं चलेगा। अब इसका कहने का ये मतलब है कि हमने किस किस का फॉर्मूला निकाल लिया, इंटीग्रल के केस में, डेरिवेटिव का नहीं कह रहा हूँ, इंटीग्रल में साइन का निकाल लिया, कॉस का निकाल लिया, टेन का भी निकाल लिया, ये हमारा साइन का मिल गया इंटीग्रल, कॉस का मिल गया इंटीग्रल, टेन के दो दो इंटीग्रल मिल गए। अब क्या बचा, टेन के बाद बचा कॉसेक एक्स, कॉस टेन के बाद कॉसेक एक्स बचा। तो कॉसेक एक्स के लिए क्या है, नाइन, देखो एटीन नाइनटीन, इसको ना तुम डेरिवेटिव लेना, इसको ऐसे देखो कॉसेक लॉग मॉड, इसको प्रूफ करेंगे। एक तो तुम डेरिवेटिव ले लो, यही आ जाएगा, आगे इसको हम प्रूफ भी करेंगे। इसका जो डेरिवेटिव होता है ना, इसका डेरिवेटिव होगा कॉसेक एक्स, ठीक है, सॉरी सॉरी, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, मतलब कि log mod cosec x minus cot x, इसका डेरिवेटिव होता है कॉसेक एक्स। तो यहां से हमें क्या पता चला कि integral of cosec x d x, इसका जो इंटीग्रल होगा वो होगा क्या, log mod cosec x minus cot x plus c. याद रखना है फॉर्मूले को।
अब क्या हो गया भाई, इंटीग्रल हो गया, साइन हो गया, कॉस हो गया, टैन का भी इंटीग्रल हो गया, कॉसेक एक्स का भी इंटीग्रल हो गया। अब आते हैं सेक एक्स का इंटीग्रल। तो सेक एक्स के इंटीग्रल के लिए ये याद रखो, इंटीग्रल ऑफ लॉग तो mod sec x plus tan x, sec x plus tan x, इसका अगर तुम इंटीग्रल लोगे ना तो ये सेक एक्स मिल जाएगा, ठीक है। इस पूरे से बड़े का इंटीग्रल लोगे तो सेक एक्स मिलेगा। इसका क्या मतलब है कि integral of sec x d x क्या मिलेगा हमें, integral of sec x d x is log mod sec x plus tan x plus c, twenty one. अच्छा, अब कॉट एक्स बच गया, तो कॉट एक्स तो आसान है, डी ऑफ डी एक्स अगर तुम लॉग मॉड साइन एक्स, इसका अगर तुमने डेरिवेटिव लिया तो तुम्हें मिलेगा कॉट एक्स। तो यहां से क्या पता चला, integral of cot x d x, ये मिलेगा log mod sine x plus c. एक तो ऐसे लिख सकते हो, या फिर तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो, लॉग साइन एक्स को क्या लिख सकते हो, कॉसेक एक्स पे पावर माइनस वन लिख सकते हो प्लस सी, ठीक है। तो कॉसेक एक्स पे पावर माइनस वन का क्या होगा, वन अपॉन कॉसेक एक्स, तो वन अपॉन कॉसेक एक्स क्या होगा, साइन एक्स होगा। अब ये माइनस का प्रॉपर्टी है, लॉग बाहर आ जाएगा तो minus log mod cosec x plus c. तो ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो। तो बच्चों अभी तक ना फॉर टाइम बीइंग जो जितने बेसिक फॉर्मूलाज थे वो मैंने करवा दिए। अब ये फॉर्मूला रटना तुम्हारा काम है, ठीक है। या तो अभी तुम तुरंत स्क्रीनशॉट लेके पेज यहाँ पे रोक रखा मैंने, एक तो एनसीईआरटी से रट्टा मार जाओ बिल्कुल, दूसरा अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ पे रुक के स्क्रीनशॉट ले लो। दूसरी बात क्या है, ये सारे फॉर्मूलाज की दूसरी बात क्या है कि मैंने क्या बोला, चैप्टर कंप्लीट होगा। ये जो भी मैं लिख रहा हूँ ना पीडीएफ में, हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन, इंटीग्रल चैप्टर के जितने भी वीडियोस होंगे हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये मैं पीडीएफ डाल दूंगा, वहाँ से बस तुम्हें कुछ नहीं करना है, क्लिक करना है, पीडीएफ तुम्हें तुम्हारा डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ अभी तक हमने फॉर्मूलाज कर लिए। इसमें करना क्या है, फॉर्मूला कैसे याद रखोगे, बहुत बच्चा बोलेगा कैसे याद रखें, तो अपने दिमाग में ना सबसे पहले डेरिवेटिव का फॉर्मूला याद होना चाहिए। कुछ कुछ लिंक है कैसे, ये सब तो ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ये तो फिजिक्स में ही पढ़ाते हैं ये फॉर्मूला इंटीग्रल का, ठीक है। डेरिवेटिव का तो अभी हम चर्चा ही नहीं कर रहे हैं, इंटीग्रल के फॉर्मूला का ये याद होना चाहिए। ये भी याद हो गया होगा, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है तो वन का इंटीग्रल एक्स होगा, ठीक है। कॉस एक्स साइन एक्स, ये कोई बहुत बड़ा डील तो है नहीं याद रखने के लिए। कॉस एक्स का डेरिवेटिव साइन एक्स होता है, बट साइन एक्स का इंटीग्रल देखो, साइन एक्स का डेरिवेटिव तो कॉस एक्स होता है, याद रखो ऐसे, साइन एक्स का डेरिवेटिव तो कॉस एक्स होता है, बट साइन एक्स का जो इंटीग्रल होता है ना वो कॉस एक्स नहीं माइनस कॉस एक्स होता है।
और कॉस एक्स का इंटीग्रल साइन एक्स होता है और साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होता है। बस ऐसे साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स तो कॉस एक्स का इंटीग्रल साइन एक्स। अब माइनस कॉस एक्स का डेरिवेटिव साइन एक्स तो साइन एक्स का इंटीग्रल माइनस कॉस एक्स। तो देखो इंटीग्रल में हमने क्या किया कि इंटीग्रल में साइन एक्स का इंटीग्रल हमने देख लिया, कॉस एक्स का इंटीग्रल हमने देख लिया। अब ये जो फॉर्मूला है ना, अच्छा पहले उससे भी पहले साइन एक्स का इंटीग्रल हमने देख लिया, कॉस का देख लिया, फिर यहाँ पे हमने कुछ नहीं है, ये अगर तुम 10 मिनट दिमाग दौड़ाओगे ना सारे फॉर्मूलाज याद हो जाएंगे, 10 मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। साइन एक्स का इंटीग्रल देख लिया, कॉस एक्स का इंटीग्रल देख लिया, और उसके बाद टेन एक्स का किधर किया है, ये टेन एक्स का, ये टेन एक्स का इंटीग्रल देख लो, किस किस का हम इंटीग्रल देख लो। ये देखो पहले ये देखो, ये टेन एक्स का इंटीग्रल है। जैसे हमें sine cos tan cosec sec cot इसका डेरिवेटिव पता है ना, वैसे इंटीग्रल भी तो पता होना चाहिए। तो ये हमारा साइन का इंटीग्रल देख लो, ये हमारा कॉस का इंटीग्रल हो गया, बिल्कुल रट्टा मारो। ये टेन का इंटीग्रल हो गया, पहले ये दिखा दो, उसके बाद टेन के बाद ये कॉसेक एक्स का इंटीग्रल हो गया, ये जो है ना हमारा किसका इंटीग्रल हो गया, कॉसेक एक्स का इंटीग्रल हो गया, ये हमारा सेक एक्स का इंटीग्रल हो गया, और ये हमारा कॉट का। तो छह ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का हमने इंटीग्रल निकाल लिया, सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, पहला दूसरा तीसरा और तीन इधर, चार दो छह, ये तो हो गया। इसको तो मेन प्रॉब्लम क्या है, कॉसेक सेक और कॉट, इसका तो ये तो याद रखना होगा और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अब बाकी बता दे रहा हूं कैसे याद रखोगे। ये दो तो याद होगा ही, ये तो फॉर्मूला ही नहीं, ये तो एक्सप्लेन किया, इसी से तो सारे फॉर्मूलाज निकले इसी रिजल्ट से। ये तो फिजिक्स से याद होगा, ये तो ऑब्वियस सी बात है। अब रही बात कि ये फॉर्मूला कैसे याद रखें, ये फोर फाइव सिक्स, तो इसके लिए फॉर्मूला याद रखने के लिए बहुत आसान है। सेक एक्स स्क्वायर का इंटीग्रल टेन एक्स होता है, तो जैसे ही सेक एक्स स्क्वायर तुम्हारे का इंटीग्रल आएगा ना, वैसे ही तुम्हें टेन एक्स का डेरिवेटिव याद हो जाना चाहिए। मतलब कि जैसे सेक स्क्वायर एक्स लिखा है ना, तुरंत तुम्हारे दिमाग में क्या क्लिक करना चाहिए कि अच्छा अरे टेन एक्स का तो derivative sec sec x square होता है, इसका मतलब कि सेक एक्स स्क्वायर का इंटीग्रल टेन एक्स होगा। ऐसे दिमाग काम करना चाहिए। जैसे ही तुम्हें दिखे ना कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो तुम्हें तुरंत कॉट एक्स का डेरिवेटिव याद आना चाहिए। तुम्हें कैसे याद आना चाहिए कि अच्छा कॉट एक्स का जो हमारा डेरिवेटिव क्या होता है, कॉट एक्स का derivative minus cosec square x होता है, तो कॉसेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, माइनस कॉट एक्स। ये चीज जैसे ही दिखे sec x into tan x का इंटीग्रल, वैसे ही तुम्हें सेक एक्स का डेरिवेटिव याद हो जा आना चाहिए। सेक एक्स का डेरिवेटिव होता है sec x into tan x, तो sec x into tan x का इंटीग्रल होगा सेक एक्स होगा, ठीक है। अब जैसे तुम्हें दिखे कि cosec x into cot x का डेरिवेटिव इंटीग्रल, तो तुम्हें कॉट एक्स का डेरिवेटिव याद आना चाहिए, कॉट एक्स नहीं सॉरी कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव। कॉसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus cosec x into cot x, यही होता है ना।
तो minus cosec x into cot x किसका डेरिवेटिव होता है, कॉसेक एक्स का। तो कॉसेक एक्स का, cosec x into cot x का इंटीग्रल क्या होगा, माइनस कॉसेक एक्स। ये भी याद हो गया, ये तो देख के ही याद हो जाएगा, ये ऐसे देखते ही समझ में आ जाएगा, ये तो साइन इनवर्स एक्स, ये देखते ही समझ में आ जाएगा कॉस इनवर्स एक्स, ये देखते ही समझ में आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स है ये। और उसके बाद रही बात, ये भी समझ में आ जाएगा one upon cot inverse x, ये, ये फॉर्मूला भी समझ में आ जाएगा। वन अपॉन एक्स स्क्वायर को या तो मैं माइनस कॉट इनवर्स एक्स लिख लूँ, या तो मैं one upon one plus x square, यहाँ पे आ रहा है ना, एक यहाँ आ रहा है, इसको टेन इनवर्स एक्स लिख लूँ, या तो टेन इनवर्स एक्स लिख लूँ, या तो माइनस कॉट इनवर्स एक्स लिख लूँ। इसको, इस इंटीग्रल को या तो सेक इनवर्स एक्स लिख लो, या तो माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स लिख लो। ऐसे ही याद कर सकते हो। और तो और भी कई सारे फॉर्मूला, अभी फॉर्मूला खत्म नहीं हुआ, अभी तो इंडेफिनिट का नहीं खत्म हुआ है, डेफिनेट का स्टार्ट करना है। डेफिनेट तो और भी फॉर्मूलाज हैं, प्रॉपर्टीज वगैरह है, अभी इंडेफिनिट का भी फॉर्मूला खत्म नहीं हुआ, अभी और भी फॉर्मूला हम करेंगे। बट टाइम बीइंग जो है ना, हमारा फॉर्मूला जो है कंप्लीट हो गया, ठीक है, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। टोटल हमने कितने फॉर्मूलाज किए, टोटल हमने 21 फॉर्मूलाज किए, क्लियर है, ठीक है। आगे इसके बाद हम लोग करेंगे geometrical interpretation of indefinite integrals.